बड़वानी। इस वक्त जिले में भाजपा युवा मोर्चा जिलाध्यक्ष को लेकर हलचल तेज है। वर्तमान में युवा मोर्चा के अध्यक्ष पानसेमल निवासी राम सोनवने ही वर्तमान में जिला अध्यक्ष को लेकर कई दावेदार सामने आ रहे हैं, जिसको लेकर जिले में हलचल भी काफी तेज है। वर्तमान जिला अध्यक्ष राम सोनवने से लेकर कई नाम जिला अध्यक्ष के लिए सामने आ रहे हैं। खैर, सभी का कहना है संगठन का निर्णय सर्वोपरि होगा। आइए आपको बताते हैं युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष बनने की दौड़ में कौन से नाम चर्चा में हैं और वह लोग अपनी दावेदारी को लेकर क्या बोले। जिला अध्यक्ष की दौड़ में चर्चाओं में चल रहे भारतीय जनता युवा मोर्चा के वर्तमान जिला अध्यक्ष राम सोनवने का कहना है, संगठन में दावेदारी करना सबका अपना अधिकार है। मेरे जिला अध्यक्ष के कार्यकाल को देखते हुए अगर संगठन मुझे इस लायक समझता है और दोबारा जिम्मेदारी देता है तो मैं इसके लिए तैयार हूँ। बाकी संगठन का जो भी निर्णय होगा वह सर्वोपरि है। भारतीय जनता पार्टी ही वह संगठन है जिसने एक छोटे से कार्यकर्ता को फर्श से उठाकर अर्श पर बैठा दिया। युवा मोर्चा में लंबे समय से सक्रिय रोहित गर्ग, जो कि भाजयुमो में जिला कोषाध्यक्ष भी है, उनका कहना है वह जिला अध्यक्ष की दौड़ में अपनी दावेदारी प्रस्तुत जरूर कर रहे हैं, लेकिन संगठन का जो भी निर्णय होगा वह उसे स्वीकार करेंगे। भाजपा में संगठन का निर्णय ही सर्वोपरि है। जिला अध्यक्ष की दौड़ में सेंधवा के सक्रिय युवा नेता विवेक तिवारी, जो कि वर्तमान में भाजयुमो सेंधवा के महामंत्री हैं, अच्छे वक्ता माने जाते हैं। उनका कहना है कि हम लंबे समय से युवा मोर्चा में सक्रिय हैं। संगठन को लगता है हम इस दायित्व का निर्वहन कर सकते हैं और अगर संगठन दायित्व देता है तो उसका निर्वहन करेंगे। बाकी संगठन का जो भी निर्णय होगा वह सर्वमान्य होगा। वर्तमान में युवा मोर्चा में जिला महामंत्री अमित शर्मा का कहना है, संगठन में दावेदारी प्रस्तुत करना सबका अपना अधिकार है। बाकी जो भी संगठन निर्णय लेगा वह सर्वमान्य। जिला अध्यक्ष की दौड़ में वह भी प्रयासरत है, लेकिन संगठन का निर्णय सर्वमान्य होगा। भूपेंद्र जाट, जो कि ग्रामीण मंडल बड़वानी के भाजयुमो के अध्यक्ष और वर्तमान में मंडल अध्यक्ष ही, उनका कहना है कि जिला अध्यक्ष के दायित्व के लिए कोई भी दावेदारी प्रस्तुत नहीं की है। संगठन का जो भी निर्णय होगा वह।